Himachal Pradesh में भारी बारिश से एक बार फिर से कहर देखने के लिए मिल रहा है। राज्य सरकार की क्या है तैयारी, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मुख्यमंत्री Himachal Pradesh के Sukhvinder Singh Sukkhu जो है इस समय मौजूद हैं। सर, क्या स्थिति है इस समय Himachal Pradesh में, किस तरह से ये कहर बरपा है, कहां कहां से Cloudburst की रिपोर्ट्स आ रही है, क्या हालात हैं अभी?
देखिए, आज सुबह चार चालीस के करीब तीन जिला है वहाँ Cloudburst हुए, एक ही रेंज पड़ती है और ये जो रेंज है इसमें Mandi जिला भी आता है, Kullu जिला भी आता है और हमारा शिमला जिला भी आया। इसमें मनाली पूरे देश से कट चुका है क्योंकि बरसात में पूरे रोड्स वहाँ डैमेज हो चुके हैं और तकरीबन Mandi में भी एक जगह बहुत नुकसान हुआ है और रामपुर में एक जगह अभी तक जो रिपोर्ट्स मिली है उसमें Cloudburst के कारण पैंतीस लोग मिसिंग है। तो निश्चित रूप से पचास लोगों के मिसिंग होने की खबर है। दो डेड बॉडी को हमने रिकवर कर लिया है। सुबह तकरीबन आज जैसे ही साढ़े चार बजे Cloudburst का हमें पता लगा तो हमने पूरे विभाग को, अधिकारियों को निर्देश, दिशा निर्देश दिए हैं और मैं खुद अभी साइट का दौरा करने के लिए जा रहा हूँ। mausam ख़राब होने के कारण मैं जा नहीं पाया। सुबह हम आठ नौ बजे से बैठे हैं तो अभी हमारी सभी अधिकारियों के साथ बैठक की हुई है। सभी लोगों को, एन डी आर एफ की टीम है, एस डी आर एफ की टीम है, सभी को दिशा निर्देश दे दिए गए हैं और वो अपने काम में लोगों को बचाने के लिए काम कर रहे हैं और नौ लोग अभी फंसे हुए हैं जिनको हम निकाल रहे हैं।
ये जो पचास लोगों का आप आंकड़ा बता रहे हैं सर, ये ओवरऑल पे है Himachal Pradesh में, किस किस जिला, कौन कौन सा जिला सबसे ज़्यादा इफेक्टिव है?
इसमें रामपुर के में तकरीबन रामपुर का एक पंचायत है सापरा, उसमें पैंतीस लोगों के मिसिंग होने की खबर है। निरमंड के पास एक Cloudburst हुआ, उसमें नौ लोगों के मिसिंग होने की खबर है और पद्दर में एक Mandi में नौ लोगों के मिसिंग होने की खबर है जिसमें से दो डेड बॉडी को रिकवर कर लिया गया है। तो निश्चित तौर पर मैं कह सकता हूं कि Cloudburst से प्रदेश को बहुत नुकसान हुआ है और ये आज सुबह से नुकसान का आकलन हम कर रहे हैं और हम इस दिशा में जो भी कदम उठाए जा सकते हैं हमने उठाए हैं।
आपने बैठक की है सर, क्या इनपुट उसमें लिया है, किस तरह से दिशा निर्देश जो है वो आगे दिए गए हैं? क्योंकि अब Cloudburst हो गया, उसके बाद कई डैम्स को भी नुकसान हुआ है और उसके बाद वो पानी जो है डैम से भी आगे छोड़ा जा रहा है, तो निचले इलाकों में जो है वो फिर से परिस्थितियां खराब हो सकती है, इसके लिए क्या तैयारी है?
इस बार बरसात थोड़ी देरी से आई है। सब जगह अर्ली वार्निंग सिस्टम को हमने एक्टिवेट कर दिया गया है और निश्चित तौर पर जब डैम से पानी छोड़ेगा तो उसके इर्द गिर्द रहने वाले लोगों से हमने ये भी अपील की है कि नदी नालों के किनारे ना जाए, अपनी जान को जोखिम में ना डाले और दूर ही रहे। तो इस प्रकार की इंस्ट्रक्शन सभी डिप्टी कमिश्नर से लेकर ब्लॉक लेवल तक, नीचे पंचायत लेवल तक हमने ये देने के निर्देश पहले ही दिए थे और अब और दोबारा से देने का मैंने आदेश दिए हैं।
केंद्र सरकार के नेताओं से कहीं बात हुई है, जे पी नड्डा से आपकी बात हुई है, क्या कहा उन्होंने? क्या वहाँ से कोई मदद की आवश्यकता है?
नहीं, मेरी देखिए, मुझे सवेरे जे पी नड्डा जी से भी बात हुई है। हमारे जो नेता श्री राहुल गांधी जी जो ओपोजिशन लीडर है कांग्रेस पार्टी के, उनसे भी मेरी बात हुई है। खड़गे साहब से भी मेरी बात हुई है। होम मिनिस्टर अमित शाह जी ने भी फ़ोन करके हिमाचल Himachal Pradesh के बारे में बोला और पूरी सहायता का आश्वासन दिया है। प्रियंका गांधी जी ने भी हिमाचल के संदर्भ में इस आपदा के प्रति सब पूछा है। तो निश्चित तौर पर सभी देश के नेताओं ने फ़ोन करके पूछा है और सभी चिंतित है। और होम मिनिस्टर साहब ने से हमने अनुरोध किया है कि जो भी एन डी आर एफ की टीमें हैं उसको आप जल्दी से भेजने। तो माननीय होम मिनिस्टर साहब ने कहा कि हमने आपके लिए एन डी आर एफ की टीम में दो और मोबिलाइज करके हमने भेजनी शुरू कर दी है।
आखिरी सवाल, आ, क्या लोगों के लिए क्या संदेश है अब आगे, क्योंकि अब हालात जिस तरह से बिगड़े हैं, आने वाले छत्तीस घंटे जो हैं इसमें भी भारी बारिश का अनुमान है, आगे किस तरह से आप संदेश जो है वो देंगे और क्या एडवाइजरी है?
मौसम विभाग के अनुसार अभी कहा गया कि अगले छत्तीस घंटों में और अधिक बारिश होने की संभावना है। तो आ, मेरा सभी Himachal Pradesh की जनता से अनुरोध है कि वो आ, बारिश के समय आ, अधिक समय घर में रहें और नदी नालों के किनारे जो हमारे Cloudburst होते हैं उससे बचकर बचे। Cloudburst कब हो जाए ये किसी को पता नहीं होता। वैसे तो लोग जागरूक है, नदी नालों के पास नहीं जाते हैं, लेकिन Cloudburst नई फिनोमेना Himachal Pradesh में पिछले कुछ सालों से शुरू हुआ है और इस दृष्टि से भी मैं देख सकते हैं कि ये Cloudburst इतने ज़्यादा हो क्यों रहे हैं। अब देखिए, एक ही समय में एक ही रेंज में चार पांच Cloudburst हो गए, पांच Cloudburst की आ, हमें सूचना मिली है। और जब Cloudburst होता है तो बहुत अत्यधिक पानी आता है, उसके इर्द गिर्द जो कुछ भी होता है उसको बहा लेके जाता है और पानी का बहाव इतना तेज होता है कि उसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। तो इस दृष्टि से Cloudburst जो हुए हैं वो उसके कारण नुकसान ज़्यादा हुआ है।
कोई अलर्ट वगैरह जारी किया गया है? हाई अलर्ट पे है सब चीज़ें?
पूरी सभी मशीनरी को गवर्नमेंट को हाई अलर्ट पर रखा है और सुबह से मैं और हमारे रेवेन्यू मिनिस्टर जी इन सारी बातों का जायजा ले रहे थे।
बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो ये थे Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री ठाकुर Sukhvinder Singh Sukkhu. साफ तौर पर कह रहे हैं कि राज्य सरकार के आगे एक चुनौती ज़रूर है, लेकिन इससे इससे निपटने के लिए भी तैयारी राज्य सरकार ने पूरी कर ली है। कैमरा पर्सन रोशन के साथ विकास शर्मा, शिमला, Aaj Tak.